हेलो दोस्तों चलिए आजम देखेंगे अजया सिंग्रावाद जी की पुस्तक उत्राखन का समगर राइतिक इत्यास से समनित टैसरीज का भाग 6 यहां भी हम देखेंगे कुछ महत्वपूर प्रस्णों को और जाने के उनसे जुड़ी वेतर थिया हम लगादार अजया सिंग फते आप कहसी का वर प्रस्ण तो इसका सही आंसर है प्रस्ण किसकी रचना है तो इन चारों में से उनकी रचना है रतन की रत नहीं गाग लेके गए हैं अगला हमरा प्रश्ण वुर्थ कौउमदी किसकी रचना है तो उसका सज़ें सहरो जाएगा कभी मतिराम की रचना है मतिराम कंधिक कौन सबान से sa go देख कि धुकО् सा कॉनरार गोरक से समादय था तो गोरक से समध्य कोर पर्मार içe न vendors भाल गड़ों का एक इसकार्ण किया था ऍसक्रेंए देख़ें जो पर्मार नहीं झेंसे कॉंसे गाउं गूरु राम राय को नहीं दिया था फ़ते परीinaire में देगे नवाधा जबकि खुरबडा राजपूर और चमा सारी यह दिया कुछ गावं दान में दिये तो इन में से कौन सा परमार की मिलेडिया से गर्सित होई तो इन मैं से कौन सा परमार है जिसकी मिर्टियू मलेरिया से गर्षित होने की करान हुई तो इसका आंसर है रलित सहा और यह हुआ कप था यह हुआ तब था जब 1779 में रलित सहा ने आकरमन किया था कुमाव पर और कुमाव की गधिपर परदिमान सहा को आसिन करके वो वापस तो वहीं उनको बीच में ही मलेरिया हो गया और उनकी मिर्त्यू हो गई अगरा हमारा प्रश्ण साने कमाओं के पूर अपने से पूर राजा का अपने खुद को दर्थक पुत्र गोशित किया तो यह थे दीपचंद दीपचंद का दर्थक पुत्र गोशित किया गया था प्रदिमान साथ वारा खुद को अगला हमारा प्रश्ण कमाओं के किस साथक ने देवलगर को लूट को है जैसे आफिए स्रीनगर को लूप लूटा तौन तो देखा है युझा ऐसे डेवलगर को मौन तो इसका सेया था प्रद्युम…" सा पर्दिमान सा जब कुमाओं की गद्धी पर बैटे तो उन्होंने अपना नाम परिवर्तन किया और रखा था पर्दिमान चंद तो इन्होंने देवलगड की लूट की थी 1785 में जब जयकृत सा लगातार इनको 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 सता से अठाने के लिए लगातार सरी अंत्र कट तो इसके बदले में वने देवलगड को अटेक किया अगर्ण में dart斯ह किया तो इसके पर्मार श्ताने दिव प्रयाक की रवनात मंतिर में श्री थीया था घिए जयकृत सा नॽे जळय गर्डite उनकी मीर। के बाद गड़वाल में उनका बड़ा पुत्र जैकृत साही बैठा लेकिन दर्वारी स्थाड़ी अंत्रों के कारण परेशान होकर इन्होंने राजगद्धी छोड़ दी और रगुनात मंदिर बाइच लेगे जाइन की मृत्यू हो गई रगुनात मंदिर जो है वो स्री रा कुमाओं चंद वंसका इक दिवान हर्ष्थेव जोसी जो कुमाओं की गधी पर भी बैठा और मोहंचंद जो दो बार कुमाओं की गधी बैठा उनके मध्य जो कौनसा युद हो था तो इसका सियांसर है पाली गाउं का युदू उनके मध्य हुआ था अगरामाला यहां आज कर सबक्ति कर और हमारा प्रस्वार पर्रस्जन कर बंब पर सिक निंभावणी कल कि सबस्पर तो ग chirig था निष्ञव जो कि पर और स्कुल हुआगि यहांज कि सबस्ता का आपर कि आधि को ससी नहीं 5000 की तो यह को द्रुम्हां पिलेता मैंतरा क्या उं tapश यह मु आप दून यहां में इस में मिलता है गड़वाल का इतियास अगले हमारी पुस्तक खुरुबड़ा का युद्ध अठारा सो चार में अगला हमारा प्रश्ण कुमाओं का पहला गोर का सुब्भा कौन था तो जब कुमाओं भे 1792 में गोर्खो ने अपने सामरेजी की स्तापन कि और चंदों का अंत किया तो उनका जो पहला सुब्भा था सासक करने वाला माओं में तो वो कौन था सुबेदार जिसको हम कहते हैं तो वो था जोगमल शाह उनका पहला सुबेदार था कुमाओं में अगला हमारा प्रश्ण गोर्खो ने परसिद्ध लंगूर गड़ का गेरा कब डाला तो हम बात कर चुके हैं गड़वाल पर 1791 में आकरमन किया तो यही था लंगूर का गेरा 1791 अगला अमरा प्रश्ण गोर्खा सासन में कामी क्या थे तो मतलब गोर्खा सासन में एक सब्द निकल कर रहाता है कामी तो किसके लिए परिवक्त यह सब्द था त करते थे तो इसका प्रणत का प्रियोग करते थे तो इसका से असर हो जा位गा हरीवंस से एक मावालत का एक भाग है इसका प्रियोग कर देते गुर्खा कसम दिलाने है तू अगरा आमरा प्रश्न कौन सी जाती गुर्खों के प्रिया हतियार खोकरी का निर्वान करती थी तो इसका से यहां दोल जाएगा नेवार अगरा हमारा प्रश्न गुर्खा सासन में ब्रामनों पर लगने वाला कर था तो इन मेंसे कौन सा कर ऐसा था तो गुर्खा सासन में ब्रामनों पर लगाया गया था तो कुसाहिकर जो गुर्खाओं ने ही जिसकी सुरुवात की थी यह कुसाहिकर ब्रामनों पर लगवाया था गोर्खाओं ने अगला हमारा प्रस्ट सलामी किस प्रकार का कर था तो सलामी किस प्रकार का कर था तो इसका सही आंसर हो जाएगा सलामी नजराना कर था जो गोर्खा सुवेदारों से या गोर्खा जो टेक्स करेक्टर होते हैं उनको दिया जाता था उनसे मिलने पर अगला हम बार्ने बाद